बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके लिए blackberry की जेली की रेसिपी लेकर आई हूँ। हम बनाएंगे खट्टी मीठी blackberry की जेली। सबसे पहले लेंगे blackberry और हम blackberry को अच्छे तरीके से वॉश कर लेंगे और थोड़ा सा पानी भी ऐड कर लेंगे। 2 से 3 मिनट मीडियम फ्लेम पे इसको हम उबालेंगे और ये कुछ इस तरीके से हमारे पास आ जाएगा। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि इसके सीड्स जो हैं वो अलग हो जाएं। सीड्स अलग करने के बाद इसको हम किसी भी स्ट्रेनर से छान लेंगे और जो छानने के बाद इसका जो जूस होगा, blackberry का जो जूस हमें मिलेगा, उसको हम जेली बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। लेकिन इसको पकाने से पहले इसको खट्टा मीठा बनाने के लिए इसके अंदर हम डालेंगे चीनी और चीनी हम टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। साथ में डालेंगे चाट मसाला, जिससे हमारी जेली बहुत ही मज़े की खट्टी मीठी बनेगी। और साथ में इसके black salt डालेंगे, यानी कि काला नमक। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे जूस के साथ। और अब इसको थिक करने के लिए हम कॉर्नफ्लोर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे 2 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर डालकर जूस के साथ अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद मीडियम फ्लेम पे इसको हम पकाएंगे। चम्मच हम चलाते रहेंगे और इसको गाढ़ा होने तक पकाएंगे। इस जूस को कॉर्नफ्लोर के साथ हम इतना पकाएंगे कि कॉर्नफ्लोर का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और ताकि हमारी जो जेली है वो आसानी से जम सके। तो कुछ मिनट्स हमने इसको इसी तरीके से चम्मच चलाकर पकाना है और फिर ये हमारी जेली बनाने के लिए जो है रेडी हो जाएगा। तो आगे चलते हैं, जेली हमारी रेडी होने वाली है। इसको हम एक कप में डाल देंगे। आप किसी भी ग्लास में या कप में अपनी मर्ज़ी से इसको जमा सकते हैं, लेकिन डालने से पहले इसको ऑयल ज़रूर लगाएंगे ताकि जेली बनने के बाद आसानी से किसी भी बर्तन से बाहर निकल सके। अब इसको हम फ्रिज में ठंडा करने के लिए रखेंगे ताकि ये अच्छे से जम जाए। और हमारी जेली बिल्कुल परफेक्टली जम गई है। चंद घंटों के बाद इसको हम एज it is भी यूज़ कर सकते हैं, जिस तरीके से आपकी मर्ज़ी हो कटिंग कर लें और इसको पिसे हुए खोपरे में कोटिंग करके बहुत ही मज़ेदार बना सकते हैं बच्चों के लिए। तो उम्मीद है आपको ये जेली पसंद आएगी। अगर पसंद आ जाए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। शुक्रिया।